भाग संख्या विन्यास। इसी तरह हम भाग विन्यास भी बना सकते हैं। भाग विन्यास भी गुणा विन्यास जैसा ही होता है। जरा इस श्रृंखला को देखिए। दो सौ छप्पन, चौसठ, सोलह, चार और एक। इस श्रृंखला में अगली संख्या को प्राप्त करने के लिए उसे चार से भाग दिया जाता है। इसे कहते हैं भाग विन्यास।